तो फ्रेंड्स, गुड मॉनिंग, मेरी बेटी कैसी लग रही है ना रहा फेस इदर करो, पर भुटानी भुटानी लग रही है, तीवी में एक सो देखी, तो बोली कि ना मम्मा मुझे भी ऐसा ही सजाद हो ना, मुझे भी ऐसा ही कैप चाहिए, अब मैं अचानक से कहां से सु सुबा के साड़े नो, तो जब रहे चलो ठीक है तुमको एक नया स्टाइल से, एक पैंड को ही उसका कैप बना दिये, और कित्वी प्यारी लग रही है मेरी लाडो रानी, हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू नारा ममा व्लोग, आज मैं कीचन में आ गई हूँ, आप लोग से उठी थी, आज संडे है बोलकर, तो इसलिए कल कॉन होट वाटर पी थी क्या डाल कर वो कल में आप लोगों को जरूर दिखाऊंगी, और अभी फिलाल में नास्ता करने जा रही हूँ, नास्ता में कोई पराठा नहीं, कोई पूरी नहीं, कुछ ऐसा नहीं, आज मेरी बे अनों कामना खूरा हो गया, आज जैसे कि आप लोग जानते ही है घर में तो वाक करना बिल्कुल पसंद नहीं करती है, तो इसलिए हम लोगे चलो, ठीक है, बहार रहोगी तो खुस रहोगी, आजा बहार आजाओ, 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 ना, आजाओ, आजाओ ना, आगे बड सब कोई कहता है मेरा है कोई कहता है मेरा है इसलिए जिसका है वही लोग खाए देखने में से बेदाना फ्रेंड्स में आप लोगों को दिखाती हूँ बेदाना हम लोग के यहां जो हुआ था अभी तो और पक्के लाल लाल हुआ है पर तोड़ना नहीं है यहां के लोग कोई कहते है हम उगाया है कोई कहते हम उगाया है इसलिए पापा पापा हम यहां आप लोगों से बात कर रहे हैं और यह आगे बढ़ गई है और देख लीजिए आगे में ड्रेन है और गिर जाती है अभी तो तो फ्रेंट्स नाइरा गई अपने दादी बाबा के साथ बाहर बॉक करने और मैं जा रही हूँ कीचन में खाना बनाने आज मैं बनाने वाली हूँ सुरंग की सबजी हम लोग के यहाँ पर ओल कहते हैं और बाहर में सुरंग कहा जाता है बाहर के लोग सुरंग कहते हैं तो इसलिए आज मैं बनाने जारी सुरंग की सबजी और आप लोगों के साथ सेयर करती हूँ और यहां पर मेरा बच्छा पड़ रहा है, बिचेरा संडे होता है, फंडे, पर एक्जाम के वजे से हो रहा है, गंद दे, तो चलिए ठीके, पड़ो बेटा, पड़ो, एक्जाम कदम हो जाएगा, तो मस्ती करना, सब लोग पापा का आने का बेट कर रहे हैं, कि इनने ममी प उस दिन में, तो चलो, बच्चों का थोड़ा सा फंडे हो जाएगा, चलो, चलो, आप में सुरंग की सबजी बनाने जा रहे हैं, मतब ओल की सबजी, तो आप लोग जरूर वाच करें, तो मेरा खोरियर से परसल आ गया है, अब में फ्री हो जाओंगी, तो फिर मैं आप लो ज़िए कृटब, चलो आप, वॉद करके दिखाती हो, खड़ाइ में दो चुमच तेल, चलो, पर एक ज़िए, पर और एक अब इस तरह, कट कर ली हूं, और इसे तेल में फ्राई कर लेना है, एक अलु है, एक अलु, कॉख्य अलु को फ्राई कर लेना है, ब्राउन करके उ आपको जितना अलू लेना आप अपने हिसास्ते लीजिए पर मुझी ज्यादा अलू नहीं डालना है इसलिए में सिप एक ही आलू को कट करके इस तरह से तेल में फ्राइ कर ले रही हूँ धगड़क के थोड़ी पग भी ज़या मे कर दोसीटी में अब इसको भी हल्दी नमक देके अच्छी तरह से कर लेना है कर देना है और नमक भी जड़ा साही देना है क्यूंकि हल्डी नमक फिर बाद में भी पड़ेगा और नमक अपना पिर बाद में स्वादलू सार दीजिएगा अच्छी तरह से यह भी फ्राइग हो जाएगी अब इसको भी अलग से फिर निकाल के रख लेना है और मिक्सर में जर्आ से लसन अदरख और मिर्चा मिर्चा節 अपने स्वादल वीसा लीजे जितना आपको तिखा चाहिए यह देख लीजे, लसन और अद्रफ, कितना मैं ली है, तो friends मेरी all fry हो चुकी है, अब all fry करके इसमें all fry करके, और all fry करते समय हलका सा गल जाता है, तो टेंसर लेने का जरुवत नहीं है, वो सूरंग है, तो वो होता ही है, अब फिर आपको उसको निकाल fry करके, निकाल के उसके आपको कड़ाई में फिर से तेल डाल देना है, अब आपको प्याज मसाला फ्राइद करना है, तो तेल डालने के बाद थोड़ो सा पच फोरंग डालना है, उसके बाद दो प्याज लेना है, उसको महीन महीन काट लेना है, अब पच फोरंग ब्राउन होते के साथ, आपको ये प्याज डाल देना है, प्याज को अच्छी तरह से फ्राई कर ले, कि ये ब्राउन हो जाए, तो फ्रेंड प्याज ब्राउन हो गई है, अब ये जो आलू है, आलू डाल देना है, मैं पी रही वे ग्रीन टी, उन आदी लसन और मिर्चा था, उसको पेस्ट बना के, इस प्याज के उपर डाल देना है, पेस्ट डालने के बाद, थोड़ी सी हल्दी, धनिया, एक चम्मच, जीरा, आधा चम्मच, सबजी का एवरेश, सबजी मसाला, एक चम्मच, कस्मेरी लाल मिच, आप चम्मच, अब इसे आप अच्छी तरह से फ्राइ करें, अब यह फ्राइ करते करते कुछी सकेंड बार, एक तमाटर, बाइक बारी काट लेना है, और इसको इस मसाले में ही डाल देना है, उसके बाद फाइनली आप स्वाद अनुसार अपना नमक दीजे, कि जितना आप पहले नमक दीए थे, उस हिसाब से आप फिर बाद में कितना देना है, उतना सोच के आप थोड़ा सा, अब नमक फाइनल यह फाइनल नमक हो गया है, अब फिर नहीं देना है, अब आप तुरंग डाल देना है, जो फ्राइ करके में साइड में रखी थी, अब इसको डाल के अच्छी तरह से चला ले, कि एक-एक मसाला सुरंग में भी अच्छी तरह से चली जाए, और उसी के साथ दो चुटकी गरम मसाला पीसा हुआ, आजकल तो पैकेट गरम मसाला मिलता ही है तो मैं पैकेट का भी गरम मसाला ली हुँ, दो चुटकी और इसको अच्छी तरह से प्राइ कर ले, अगर आपके पास धनिया पत्ता है, तो आप थोड़ा-थोड़ा धनिया पत्ता का गार्निशिन कर दीजे, तो बहुत ज्यादा टेस्टी लगेगा, तो फ्रेंड, मेरी स सबजी रेडी, तो मेरे घर मेरे यहां पर दाल भी बना है, तो इसलिए मैं सबजी बिलकु सूखा रखी हूँ, अगर आप लोग इसको ग्रेवी टाइप का बनाना चाहते हैं, तो आप पानी भी डाल सकते हैं, अगर फ्रेंड ऐसा खाएंगे तो बहुत ज्यादा टेस्ट सबजी बनी थी, मम्मी को, पापा को, मेरे बच्चों को बहुत ही ज्यादा पसंद आया था, बस में ज्यादा नहीं खाए थी, क्योंकि अभी तो फिलाल में डाइट में हूँ, इसलिए, तो लेकिन हां मेरा फैवरेट है तो में थोड़ा सा जरूर ली थी, और आप इसे र से टुरह था है, रात साम का 0.30 बजरा है भी, तो ममी पापा को, में पापा को अचानक से अपलिटी बन की और बेगन का चोका खाने का मन किया, तो ममी कही खिला族, पर सारा तयारी कर देते है, तो मप्र बमी खाने का बना लूँ, तो चलो में ममी पापा को खाने का मन करे तो क्यों ना बनाओं और मेरा कामी क्या है बस सबको खिलाना खुद खाना अच्छा अच्छा तो फिर में ठीक है मम्मी तो लेकिन आम में इसका रेसिप्य आप लोग के साथ से नहीं कर सकती क्योंकि कल मंडे है मेरा बच्चे को सुबह उटना है और इसके मुझे भी उटना तो लेट हो जाएगा इसके फ्रेंड्स ये दिखे बन रहा है लिट्टी अब गर्मा गर्म मम्मी पापा को खिलाओं और बच्चो को भी खिलाओं बच्चे उतना ठीक से नहीं खा पाते हैं तो लोग के लिए सत्तू भर के पराठा बना देती हूं अथ्वा थ्रा बच्च लिट्टी क्योंकि पापा का भाई ये बिहारी मतलब यूपिक साइट का ये फैवरेट फूड है जो पापा बच्च पैन में बहुत जादा ही खाते थे लिए आजकल का तो फैसन चला है कि बर्गर पीजा मोमो चाउमी तो इसके आगे ये सब इनसान भूल गये हैं पापा को बहुत पसंद देता है पापा बहुत मन से खा रहे हैं तो अब ये मैं नायरा को लेने जा रही हूँ क्योंकि अब बज रहे हैं रात के दस अब मैं फटा फट सो जाओं क्योंकि सुबह उठना है तो नायरा को कह रही हूं कि सोने चलो तो नायरा रानी बैठी है हाथ में मोबाइल लेके वो पलंग और टी टेबल का डिस्टेंस देखे ना आप लोग वहाँ से टी टेबल से मोबाइल लेके ये देखे स्टार्ट करके मोबाइल देख रही है तो अब इसको मैं सुलाओ तो चलिए फ्रेंड्स कल फिर मिलते हैं गुड नाइट स्वीट ड्रीम आप लोग भी अच्छे से सोएं और सब स्वस्त रहें और मेरी वीडियो का आप लोग खुब पसंद करें और आप लोग प्यार दे अपना बाई गुड नाइट